हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर का कहना है कि अब निजी स्कूलों के विद्यार्थी सांस्कृतिक मॉडल स्कूलों में दाखिला ले सकेंगे। यहां तक कि सरकारी टीचरों ने भी अपने बच्चों को सांस्कृतिक मॉडल स्कूलों में दाखिला दिलवाया है। उन्होंने आगे कहा कि हरियाणा का एमआईएस पोर्टल का कार्य 25 जून तक पूरा होगा। अभी स्कूलों में एडमिशन जारी है, इसी के बाद स्पष्ट होगा कि सही स्थिति क्या है। उन्होंने कहा कि 4 लाख विद्यार्थियों के स्कूल छोड़ने की जानकारी अभी अधूरी है, सही जानकारी 25 जून के बाद ही मिल पाएंगी। उन्होंने इनेलो नेता अभय सिंह चौटाला के उस बयान को गलत बताया है जिसमें उन्होंने कहा था कि राज्य में 1500 प्राथमिक स्कूल बंद हो गए हैं। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर का विपक्ष पर पलटवार। उन्होंने कहा है कि एमआईएस अपडेट होने पर पता चलेगा कि कितने छात्रों का एडमिशन होना है। प्रदेश में करीब 500 प्राथमिक स्कूल हुए हैं बंद। तो उन्होंने शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर का विपक्ष पर पलटवार, उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि देश से कम छात्र, 10 से कम छात्र वाले 25 जून तक होगा एमआईएस पोर्टल अपडेट, तो इसके बाद ही पता चल पाएगा कि कितने छात्रों का एडमिशन हुआ है। तो वही इस बीच शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने विपक्ष पर जमकर निशाना भी साधा। आपको बता दें, प्रदेश में सरकारी स्कूल बंद होने के आरोप को उन्होंने गलत बताया है। उन्होंने कहा है कि जो ये आरोप लगे हैं कि सरकारी स्कूल बंद हो गए हैं तो ये गलत है। और इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना भी साधा। उन्होंने कहा है कि 25 जून के बाद ही स्थिति साफ हो पाएगी कि कितने बच्चों का दाखिला हुआ है। इस बीच उन्होंने कहा कि सांस्कृतिक स्कूलों में दाखिले का प्रक्रिया लगातार जारी है, ऐसे में सरकारी टीचर्स भी अपने बच्चों का दाखिला करवा रहे हैं। तो वही इस बीच उन्होंने विपक्ष पर जमकर निशाना भी साधा।